Hello Friends, मैं रमिश सिंग स्वागत करता हूँ आपके अपने चनल एजुकेसर पर कॉमर्स में Friends, आज का हमारा टॉपिंग अकाउंटिंग फॉर सेर कापिटल है Accounting फॉर सेर कापिटल या Company Accounts जहां पर हम लोगों का जो सेर कैपिटल में जो में चैप्टर पढ़ना है वो में हमारा टॉपिक इसुआफ सेर्स है कि हम सेर्स कैसे सुरू करते हैं दोस्तों इसुआफ सेर्स को सुरू करने से पहले हमें जो है कंपनी के बारे में कुछ बैसिक समझने जरूरी है कुछ बेसिक समझ जाएंगे तो यह चैप्टर आपको समझना बड़ा असान हो जाएगा तो मैं चाहता हूँ कि पहले आप ने असाब कुछ बेसिक बाते समझें तब क्या बेसिक स्ट्रॉंग हो सके ठीक है तो चलिए सुरू करते हैं कि इसमें सबसे पहले आप लोगों को जो है फॉर्म सो बिजनस की बिजनस हम अगर करना चाहे तो कौन कौन से बिजनस है तो किस किस तरीके से कर सकते हैं तो देखिए आपका जो नेचर आप बिजनस से कुछ भी हो सकता है जैसे माली जी आप पैन बेचना चाहते हैं तो आतों देखिए, sole proprietorship के form में बिजन सुरू करें, यानि single owner company, आप अकेले अपने बिजनस के मालिक है, देखिए इसके एक disadvantage होती है, advantage है तो disadvantage भी है, advantage में सारा profit आपका होगा, disadvantage सारा risk भी आपका होगा, limited capital होगी, समझें, आपकी thinking capacity या आपकी managerial ability, managerial ability भी limited होगी, आप सारी चीज नहीं कर सकते हैं, ठीक है, तो इससे बचने के लिए आप क्या करते हैं, आप partnership format में आते हैं, कि भी अब पहले आपका अकेले effect लग रहा था, आप कुछ लोगों का मिलके effect लगेगा, तो हो सकता है कि आपका profit margin थोड़ा बढ़ जाए, आपका efficiency level थोड़ा बढ़ जाए, risk जो हमार पस दो type की company होते है, private company और public company, अचा private company और public company के बारे में, अगर आप detail में जनना चाते हैं, आप मुझे कमेंट कर दीजेगा, तो मैं private company, public company के लिए अलग से separate video बना दूगा, क्योंकि आज का हमारा topic देख है issue of shares है, तो हम private company, public company क्या होती है, क्या difference है, तो हम उस पर भी जाएंगे, तो हम अपना topic आगे बढ़ाते हैं, तो हम बात करते हैं सिसरे company के, देखे company का मतलब क्या है, देखे company, वैसे हम company को हम group कहते है, group, जानि कि जब हम business में पैसा in a group, मैंने कई सारे लोग मिलके जब पैसा लगाते हैं, तो हम क्या कहते है, company, जानि मैं company में कह सकता ह कि यहां पर company की capital है, capital contributed by large number of persons, यानि कई सारे लोग मिलके पैसा लगा रहे हैं, कोई एक इंसान पैसा नहीं लगा रहा है, कई सारे लोग मिलके पैसा लगा रहे हैं, और यह जो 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 पैसा लगा रहे हैं, इन ही को हम क्या कहते है, shareholders, ठीक है, हर company में हर किसी एक इंसान का ह हिस्सा है, तो जिसका जितना हिस्सा है वो उतना पार्ट का shareholder बन जाता है, तो company में क्या करते हैं, कई सरे लोग मिलके पैसा लगा रहे हैं, company के अगर असली मालिक अगर बोले जाए, real owner तो यह होते है, company में असली risk होता है, वो इन ही का होता है, main risk तो यह ही लोग रहे है, क company को manage करने के लिए, यह क्या करते है, जो sales returns है, वो अपने board of directors appointed करते है, तो board of directors जो है, वो sales holds, company को run करते है, जानी यह कह सकते है, जो board of directors जो है, वो company के लिए एक तरीकिसे trustee ben जाते हैं, कि ये अए ट्रस्ट का रिलेसंट है कि बोर्ड डियरेक्ट्र जो भी डिसिजिन लेंगे वों कंपनी के हेत के लिए लेंगे कंपनी के प्रॉसिट के लिए लेंगे गये अरिक नग जाएंगे और ये ब्ड़ ड्रस जो जवाब दरी होती है यह वो शेयर होल्डर्स के अगे जट होती है, तो कि रियल मालिक जो है, वो यह कंपनी के कौन है, सेयर होल्डर्स, चलिए, अब इससे आगे बढ़ते हम लोग, ठीक है, अब देखें, कंपनी की सबसे पहले डेफिनेशन देखने जरूरी है, कि भी कंपनी के डेफिनेशन क्य होता है, जो कंपनी एक्ट 2013 में रजिस्टर हो, जा फिर अन्डर अन्डर अर्लियर कंपनी एक्ट, असल में 2013 से पहले हमारे देश में कंपनी एक्ट 1956 चलता था, तो जो भी कंपनी या तो कंपनी एक्ट 2013 में रजिस्टर होई हो, या इस से पहले वाले किसी एक्ट में, यान Indian company है company कहते है ठीक है अच्छो आगे वड्धेयां अब दिखें धरст में सब्धाय फ़े Circuit May착 walugaccatic भी कपिटल आ रजिदध का सरी लोग मिलकेपपा पैसा लगा रहे यह ना तो इसकी कई सब्धाए Pixel wheat şey और इन सब का company में हिस्सा होता है जिसे हम क्या क्या करते है अगर सेर्स की वासे अगर definition अगर बोली जाए तो definition क्या बनेगी तो it is a unit यह ऐसी unit है जिसमें हम business की जो company की जो total capital है वो divide करते है let's say मैं कहता हूं कि company की total capital है वो 10,00,00 रुपे है तो मैं क्या करता हूं इस total capital को छोड़ चोड़े part में divide कर देता हूं उस चोड़ चोड़े part उस unit को हमने सेर्स का नाम दिया यसे मैं जाता हूं रुपीस 10 रुपे है या एक सेर्स जो है अगर company का अगर आपको चाहिए तो वह 10 रुपे का है ठीक है जो 10 रुपे सेर्स की face value, face value भी कह सकते है और इसका एक नाम और भी है, nominal value ठीक है तो जो भी company की सेर्स की face value है या nominal value है आप उससे डिवाइट कर दी चो total capital को ठीक है तो इससे क्या होगा इससे हमारी company के number of shares आ जाएंगे यानि 10 रुपे divided by 10, एक लाख सेर्स, अब company के सेर्स है वो एक लाख सेर्स है, ठीक है तो हमने क्या करा हमने company की total capital को divide कर दिया in shares ठीक है और एक shares की value होती है उससे हम क्या कहते है face value और जो लोग इन shares को hold करते है उनको हम क्या कहते यानि shares को हम और कैसे different कर सकते है इत इत फ्रैक्शनल part of share capital यानि उसका हिस्सा shares ठीक है fractional part कितने fractions है उसके ठीक है fractional part of shares is called shares ठीक है आगे बढ़ते है अब देखें कितने types के shares होते हैं ठीक है तो हमने क्या करा हमने जो है दो type के shares बनाई है यहांपर equity shares और preference shares equity shares को और ordinary shares के नाम से भी जाना जाता है जयनि अगर कभी आप ordinary करके पढ़े तो confuse मत होगा वो equity shares ही होते है अचा आप होते है equity shares क्या होते है preference shares क्या होते है तो देखिए equity shares आप कह सकते है company के real honor होते है ठीक है अगर हम इसके technical definition की अगर बात करें तो क्या है इसके definition तो section 43 में इसके definition दे गई है company act 2013 में इसके definition दे गई है section 43 के अंदर और वो definition दे गई है equity shares are shares other than preference shares other than preference shares देखो क्या खतरनाक definition दे रखिए क्या बोला हुआ equity shares are shares other than preference shares मैं लग वो shares जो preference shares नहीं होते है उनको हम equity shares कहते है और यह definition का लिक है section 43 of company act 2013 में कि जो preference shares नहीं होते है और वो equity shares होते है अब सवाल यह उड़ता है कि preference shares क्या होते है preference shares की definition section 43 में दे गई है उसमी का लिखा है अब जैसे नाम देखिए इसका preference नाम से इसके definition के होते है preference यानि प्रात्मिक्ता इनको priority मिलती है तो यहाँ प्रिका सेकते preference shares have preference over equity shares have preference over equity shares की preference shares को equity shares के against preference मिलती है अचा किन चीजों में preference मिलती है तो दो चीजों में preference मिलती है वो दो चीजे कौंकौंसी है number one payment of dividend जाने कि जब कभी profit बटेगा अब dividend मिलना profit profit में हिस्सा share in profit कि जब profit में जब हिस्सा मिलेगा तो सबसे पहले profit में किसको हिस्सा दिया जाएगा तो जी सबसे पहले profit में reference shares को इस्सा दिया जाएगा, जब profit बटेगा तो पहले किसको profit में हिस्सा मिलेगा, preference shares को, अगर उनको देनी का profit खतम हो गया तो तो क्या equity shares को मिलेगा, नहीं, फिर equity shares को कुछ नहीं मिलेगा, इसलिए इसको preference बोला जाता है, कि पहले बढ़ इनका प्र जाएगा, इनको profit में हिस्सा दिया जाएगा, उसके बाद अगर कुछ बचता है, तो equity shares को profit मिलेगा, अधरवाई equity shares को profit नहीं मिलेगा, इसलिए इसका नाम preference है, दूसरी बात, अगर कभी company बंद हो रही हो तो, तो अगर company बंद हो रही होगी, और उस से में capital की payment करनी हो, तो at the time of winding up, यानि company कभी अगर बंद हो रही होगी, तो सबसे पहले, सबसे पहले, preferences की capital का पैसा दिया जाएगा, उसके बाद अगर पैसा बचता है, तो equity shares को payment की जाएगी, नहीं को equity shares को payment, नहीं की जाएगी, या को जितना पैसा बचेगा, वो सारा पैसा equity shares का, यानि अगर थो जो है technical definition है, हमारे equity shares की और preferences की, तोड़ा थोड़ा पाट थेओरिका कर रहे है, या आपके लिए जरूरी है, या समझना सारा, फिर हम इसके अभी कुछ questions भी करेंगे, ठीक है, अच्छा, आगे बढ़ते हैं, अब देखिए, अब हमारा main topic, इस chapter का start हो रहा है, issue of shares, अब दे talk option plan, और तिसरा issue of shares to the public, कि shares जो हम public को देते हैं, mainly इस chapter में हमें यह topic deal करना है, लेकिन हाँ, हमको थोड़ी basic knowledge भी इचाहिए, ताकि हमें पता चल सेके, कि भी shares किस को कैसे का सेशू कर सकते हैं, तो जब से पहला होता है, private placement of shares, यहाँ पर company क्या करती है, जैसे मालने जी एक त लोग होंगे, company उनको privately shares issue कर रही है, ठीक है, किसी और को नहीं, सिर्फ specific इस एक group को shares issue कर रही है, तो अगर company ऐसा करती है, तो इसे में क्या कहते है, private placement of shares, ठीक है, अचा, employee stock option plan, यहाँ पर company का कर रही है, अगर ध्यान से देखेंगे, तो employee stock option, यानि company अपने employees को, जो company के अप employees है, उनको shares दे रही है, इसको, अपने employees को, अपने employees को, और यहाँ पर ध्यान से देखेंगे, तो लिखा है, employee stock option, यानि यहाँ पर employees को option दिया जा रहा है, कंपल्सन नहीं है, option है, ठीक है, कि यहाँ पर employees की अपनी मर्जी है, कि वो company के shares purchase करें, या फिर ना करें, ठीक है, त option क्या है, company जो है, less than market price, मतलब market में जो भी price चल रहा होगा, उससे भी कम rate पर shares issue करने का option दे रही है, जैसे, माली जी, अगर market में 100 रुपे का share चल रहा है, तो company हो सकता है, कि यह 70 रुपे का option दे रहे है, ऐसा क्यों करती company, अगर इसके बारे में, अगर आप जानना चाहते ह तो comment जरूर करेगा, तो मैं आपको employees talk option plan के detailed video अलग से बना के दूँगा, लिकिन अगर आप comment करेंगे तभी, नहीं तो अभी आपके 12th level के लिए इतना जानना समझे ना, बहुत काफी है, कि यहाँ पर हम अपने employees को option देते हैं, कि market price से कम rate पर आप shares purchase कर सकते हैं, ठीक है, औ और employees के लिए सिर्फ option है, compensation नहीं है, यालि employees चाहें, तो इस कम rate में shares खरीदें, ना तो ना खरीदें, कोई problem वाली बात नहीं है, और main अब हमारा topic से होता है, issue of shares to the public, तो यहाँ पर company क्या कर रही है, यहाँ पर company public को, ठीक है, shares issue कर रही है, अब कैसे shares देते हैं, क्या क्या ज topic है, issue of shares to the public, ठीक है, कि public को हम shares issue कर रहे है, अब जब public को shares issue करते हैं, तो हमारा पास देको दू अपसर होते हैं, एक होता issue of shares for cash, और दूसरा issue of shares for other than cash, क्या मतलब है, issue of shares for cash or for other than cash, तो देकि इसमें होता क्या है, जैसे जहाद मान लिजे, एक तरह है company और एक तरह है public, ठीक ह तो issue of shares for cash में क्या होता है कि जो public है उसने company को पैसा दिया और company ने बदले में shares दिये ठीक है तो देखे पैसा जो है public से company के पास आ गया और company ने क्या करा अपने shares दे दिये तो यह जो process जो हुआ इसी को बोले जाता है issue of shares और यह issue of shares for cash और अगर माल लीजे एक तरफ company एक तरफ यह public है अब यह other than cash की बात हो रही है कि माल लीजे company ने public में से किसी से कोई एक asset करे दा ठीक है माल लो कोई machine करे दी building करे दी या कोई furniture करे दा ठीक है अब बताओ company को इसके बदले payment तो करनी है यह company अपनी company के shares दे दे देती है कि तो को payment तो करनी है company ने उस asset के बतले shares दे दिये यह तो shares दे दी company ने इसी को बोले जाता है issue of shares for other than cash यह हमने cash ने दिया द्यान रखना हमने क्या करा हमने payment के लिए अपनी company के shares दे दिये तो यह दो topic हमें इस chapter के अंदर पढ़ने issue of shares for cash और issue of shares for other than cash देखिये आगे बढ़ते है अब issue of shares for cash की दब बात करते हैं तो जैसे मैंने भी थोड़ देर पहले बताया था हर company की shares की एक value होती है जैसे हम कहते है face value तो अब यहाँ पर हमारे company की अब यहाँ पर company है और इस तरह पब्लिक को यह 10 रुपे दर दे रहे है और बतले में shares इधर से इधर आना है अच्छा अब यह 10 रुपे company चाहे तो पब्लिक से 10 रुपे एक ही बार में ले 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 जाए यह 10 रुपे तोड़ा तोड़ा करके ले अगर 10 रुपे एक ही बार में company ले ले लेती है तो उसे बोलते है इस तोड़ा होता है इस तोड़ा तोड़ा करके मतलब कि company 10 रुपे एक बार में लेगी तो इस तोड़ा तोड़ा करके मतलब कि company किस तरीके से पैसा ले रही है इस तो अगर 9 पार में लेरीए जा इंस्तौर्मेट ले रही है सट तोड़ा कर्स में बहु вниз और आप करके अब और आपको all the time के दिखाऊंगा ठीक है अभी थोड़ा सब और हलका सा बेस बना लेते हैं फिर हम कोशन की तरब मुझ करते हैं अच्छा अधर दैंक कैस में क्या होता है अब देखिए अधर दैंक कैस में तैसे पहले बने बताया था ठीक है कि कमपनी क्या करते हैं यहां पर जो है अगर माल किसे से असेट परचेस करें तो अब अगर असेट परचेस करें तो कंपनी को बदले में क्या करना पड़ेगा कंपनी को बदले में अब पेमिंट करना पड़ेगी और पेमिंट अगर कंपनी सेर से शू करके करती है तो इसको करते है इसको करते है इसो अफ सेर्स फॉर अध दूसरा होता है business purchased, business purchased मतलब कई बार क्या करती है company किसी business को ही खरीद लेती है, पुरी के पुरे business को acquire कर लेती है, ठीक है, और अब बदले में आपको payment करनी है, payment करनी है, payment करनी तो payment कैसे करेंगे, तो company के पास एक option होता है, company अपनी company के shares दे सकती है, जैसे माल लीजिए, अभी जैसे Facebook है, तो Facebook ने WhatsApp को purchase किया ना, Instagram को purchase किया ना, अब बताइए, तो WhatsApp को purchase कर गया, अब फेस्बुक को payment भी करनी है, तो Facebook payment कैसे करेगा, तो जहाई तो cash दे, चेक के तुरू payment कर दे, जा फिर एक option और भी है, कि Facebook क्या करेगा, Facebook के shares WhatsApp वालों को दे देगा, यानि WhatsApp के जो company के तो WhatsApp किसी रोल्डर की shares कातम हो जाएंगे, और अब उनके पास shares आजाएंगे, Facebook company के, तो इसे करते, issue of shares for other than cash, जब हम business को purchase करते है, जहां पर भी entry cash होंगी, वो भी हम सिखेंगे, ठीक है, चलिए, अब आगे बढ़ते है, अब देखे, issue of shares, तो अभी तक हम ने समझ लिया, issue of shares for cash, और for other than cash, अब issue of shares में अगर बात करें, तो देखे, shares जो हम देते हैं, जैसे मनी कहाता है, हमारे हार shares की face value होती है, ठीक है, तो मानली जी हमारे shares की face value होई 10 रुपे है, तो जब हम public को देंगे, तो 10 रुपे का share, या तो 10 में देंगे, या 10 से ज्यादा में देंगे, या अगर 10 का share, 10 से ज्यादा में दिया जाता है, तो उसे गोलते है premium, ठीक है, यानि हमने sales को premium पे इसो किया, अचा कितना ज्यादा हो सकता है, तो जी कितना भी ज्यादा हो सकता है, मला 10 रुपे का share, 2 रुपे ज्यादा, 200 रुपे ज्यादा, 2000 रुपे ज्यादा, इसकी कोई limit नहीं कि premium केतना हो सकता है। इससे माली जितों हम आपके । अपका account आप पेपर स text बचिने पvem पढ़ना केलीலा है। यहान प्ली प्ली हरा है। तो किसी भी फ्रेट के पास एक्स्ट पैनी आपको देने के लिए। अब क्या है और पैपर करें अब कर ला है..कही और आरेंश कारी कोशिद करी है। पूरे शकूल पास पैन直接 पास आपको देने के लिए। अर वहीं पर क्या है इसकोल के गेट पर या कम पाउंड कहीं पर कोई एक वेक्ति पैनले के खड़ात अर आप कैट को बहुत है थैज कगी पहले लेगा पर दो दो डॉपे को अपया पैनले मुश्कले ले लें लीग ता कि वह उस्से जी पहले लेंगे बिल्कूल लेख थो कि अधी आप लोया पानमां ने पांच जार खाला हुऊ और डीं इं पहल जा करो कि खिड़ और थे पंच जरा एर पांच जरा को एंस तो इस पहल विए ड्षे घमाग हुआकर पांज छुआ गःष चार, झाहिएpak तो दोर पे पांच़र नहीं देखे जाते हैं, उस पांच़र देने से हमें रेटन क्या मिल रहा है, तो जितना भी एक्स्रा पैसर दिया जाता है, उसे क्या क्या घ्म हो सकता है, इसकी कोई लिमेट नहीं होती है, ऐचा और तीसरा case किया है, discount, कि shares discount में issue हो जाए, अच्छा मैं यहाँ पर इक बात बता दूँ, अब discount वाला option है, हमारा अब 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 असी खाताम हो चुका है, जो Company Act 2013 आया ना, Company Act 2013 के आने के बाद, अब कोई सी भी हमारी Indian company जो है discount में shares issue ने कर सकती जानि अगर वो shares issue करेगी तो par pay जा फिर premium pay मला जो उसका issue price होगा जा तो उसकी face value जानि 10 रपे के बराबर होगा जानि 10 रपे के बराबर में issue करेंगे जा फिर issue price 10 रपे से जादा होगा जानि face value plus premium ठीक है लेकिन क्या उससे कम हो सकता है issue price तो जी 2013 से पहले तो हो सकता था पर अब नहीं हो सकता बला अब discount में shares issue नहीं हो सकते ठीक है अब 2013 के बाद ये rule बदल गया ये law बदल गया ठीक है यानि अब हमारे देश में जातो shares par pay फिर premium पे जहाँ पर दयान रखेगा कि जब हम shares par pay issue करते हैं तो हमारे issue price face value के बराबर होता है premium पे जब issue करते हैं तो हमारा issue price होता है ज्यादा होता discount में जब होता था Salah face value से काम होता था लेकिन अब discount में shares issue नहीं होते ठीक है अब देख slices कुछ सवाल जिससे आपका थोड़ा बेस बन जाए अब दिखें कोशन नमबर वन आपके लिए मैंने बनाया है अब थोड़ा सा पहचानिएगा कि यह जो कुशन है जैसे मैंने का था लंप सम पेमेंट या इस्टॉल्मेंट पेमेंट इक टेक बार में सारा पैसा आ जाए या क्या करा bet 35,000 नहीं के पुब्लिक को आफर कर दिया, जैसे सेब्कात लिए bend कक्या का राम का चेप का थी, कि क्या करता 15,000 नहीं करने का था याउ जैसे दानी इंट टेक है थाफर कर दिया का कंपनी तु बतागोत दोशन नमसम पाल मेंट बाल मेंट वाल सवाल है इस्टोल् उसी समय सारा पैसा देना है तो जी यह लंसम पेमेंट वाला सवाल है कौन सा सवाल है लंसम पेमेंट में क्या करते हैं कि लंसम पेमेंट में आप देखो एक तरफ पब्लिक है और एक तरफ कमपनी है तो पब्लिक ने क्या करा पब्लिक ने कमपनी में पहले पैसा दिया यानि कमपनी में apply किया और उसके बाद फिर company करेंगी इस application को accept करेंगी जो लिए कर दा सेर्स फुली सब्सक्राइब ठीक है तो यहीं company ने वह application accept कर ली और फिर पैसा मिलता है कमपनी को और चिकांश देती है, तो जल्व एंट्री के अगर बात करते हो पैसा मिलने के एंट्री और दूसरी एंट्री होगी फिर सिर्स इसु करने के एंट्री, यानि पहले एंट्री होगी application money received, पब्लिक ने जो application दे की है, तो पहले हैं application money received, और दूसरी entry होगी, application money transferred to share capital, जब application accept काती है, तो हम उस पैसे को capital माल लेते हैं, तो हम क्या करते हैं, application के पैसे को capital में, share capital में transfer कर देते हैं, तो application money received की general entry, जब आए, इसके entry बनेगी bank account debit, company एपैसा आया, bank account debit, to share application account, bank account debit to share application, कितना पैसा आया, तो दिएक share पर 10 रुपय आया, total कितने share है, total थी 5,000 share, तो 5,000 share पर कितना पैसा आया हुगा, तो 10 जार इंटू 5 जार, 10 इंटू 5 जार ही हो जाएगा 50 जार रुपे, ध्यान रकना यहां पर अभी सिर्फ application money मिली है, ठीक है, और जब यह शेर्ट की application accept हो जाती है, तो company का करती है, इस पैसे को share capital में transfer कर देती है, transfer करने के entry होती है, share application account debit to share capital account, ठीक है, तो यह पचास जार रुपे जो है, application के capital में transfer हो जाएगे, ठीक है, बड़ी simple सी entry होती है, अच्छा, यहां पर ध्यान लखना, एक तो lump sum वाला यासा बाल ता, और दूसरा, जहां पर हमने share को power pay इसू किया, ठीक है, क्या कि पार पे इसू सकता है, 10 का share 10 में, जा पर premium पे इसू, अगर यही सवाल माल लेजिए, premium पे इसू हुआ होता है, तो क्या करते है, कैसे करते है, देखे जैसे, देखो इसमें लिखा, while limited issued 10,000 shares spend each to the public at a premium of 2, 2 औरपे के premium पे इसू किया, payable in application, यानि यह सारा पै application money received, जानि हमें पहले application का पैसा receive हुआ है, ठीक है, पहले उसकी एंटरे करेंगे, और दूसरा जब यह application accept हो जाएगी, तो यह पैसा फिर capital में transfer कर देगे, जानि कि, application money transferred to share capital, अब इसकी एंटरे क्या होगी, ठीक है, तो पहले तो application money received के एंटरे देख लेते हैं, कि वह application का पैसा मिला है, एंटरे जाएगी bank account debit to share application account, कितना पैसा मिला होगा, तो देखो यहापके 2 रुपे premium पेस हुआ है, 10 रुपे के इसकी face value है, तो यानि कि public ने 10 रुपे तो दिये होगे, premium का पैसा भी दिया होगा, जानि कि 12 रुपे एक share पे दिये हैं, तो अच्छा, 12 रुपे एक share पे दिये हैं, और total shares कितनी हैं, total 10,000 shares है, तो 10,000 into 12, तो total कितना पैसा हो जाएगा यह, एक लाख 20,000 रुपे, ठीक है, जो हमें receive होगे है, अच्छा, premium के साथ, अब जैस share application account debit to share capital account, अच्छा, यहाँ पर एक चीज का दियान दखियेगा, भाई, application में मिले तो 12 रुपे आपको, ठीक है, अच्छा, इस 12 रुपे में से 10 रुपे capital वाले हैं, ठीक है, और 2 रुपे premium वाले हैं, ठीक है, capital वाले, premium वाले, तो यहाँ पर जब आप करेंगे share application तो यहा इसको अधिए अिछा एक्स्टा मिले वो आजाएगा, premium के नाम से, security premium बोलते हैं इसको, जब आप इसको entry करेंगे, तो यह था एक लाख लाग बीस थाजार, ठीक है, यह जो credit किया था हमने, application, जो हमने फर्स एंटर में किते है, share application account, एक लाग बीस थार जो उपने रुपे हजाएगा, ठीक है? ठीक है जी, एक लाग वीच जा़ रुप्य से, अब टूशयर क cabinets, तो तोवस्यार capital में 10 इंटू ठीक है और वह 10 आज शेशेट तो यह हो जाएगा 1 लाग रुप्य है। To Security Premium में 2 रुपे है, वोई 10,000 सेर्स पर तो यह हो जाएगा 20,000 रुपे है, ठीक है, अच्छा, अब जो है, एक कुशन और कर लेते हैं, यह तो देखो, लंशम की बात हमने करी, कि अगर इंस्टॉर्मेंट में थोड़ा-थोड़ा करके, अगर यह पैसा मिला होता, तो हम कैसे करते हैं इसको, तो एक कुशन हम इस्टॉर्मेंट वाला कर लेते हैं, तो देखिए कुशन नुमर थर्ड, अब इसमाली कहा, एक लिमिटेड इसूर 40,000 सेर्स 10H, पुब्लिक को इसू की हमने, और पेबल 3 on application, 3 on allotment, 2 on first call and balance on second and final call, यह इसका जो payment जब किया जाएगा, तो application application में, allotment में, first call में, and second call में, application में 3 रुपे, allotment में 3 रुपे, first call में 2 रुपे, and second call में 2 रुपे, और total number of shares कितनी है, 40,000 सेर्स, यह जब public apply करेंगे तो application में 3 रुपे जब shares allot किया जाएगे तो 3 रुपे, और जब कॉल किया जाया का तो first call में दोर पे और second call में दोर पे अब देखो लिखा था company made the allotment to the applicant in full, बल्लब full applications आईगी है, बल्लब जितने shares थे, वो हमने 40,000 shares दो यह application received करी, उनको 40,000 को 40,000 shares allot कर दिए, ठीक है, all amount due on allotment and calls were duly received, कि जो पैसा मिला वो पैसा अलॉर्ट्मेंट का, calls का वो सारा पैसा में receive हो गया, अब इसकी entries क्या होगी वो देखना हमें है तो देखें, से से पहले application की बात करते हुए, application के entry क्या होगी, ठीक है, तो application की दीखिए, दो entry होगी, पहले application को receive किया जाएगा, और application के पैसे को transfer किय जाएगा, ठीक है, जैसे हमने इस से पहले कैता, बस यह है कि अब यहाँ पर हमें 3 रुपे मिल रहे है, पूर सारे पैसे एक साथ नहीं मिल रहे है, तो जब receive होगा तो पहली entry होगी bank account debit to share application account, amount कितना आ जाएगा, तो 3 रुपे 1 share के मिले हैं, और 40,000 share से हैं, तो कितना होग अब ट्रांसफर जब करेंगे तो entry क्या होगी, to share application account debit to share capital account, तो एक लाग बीस रुपे यह transfer होगा है, जो हमने application accept कर ली, तो हम अब क्या करेंगे, capital में transfer कर देंगे होगी हमारी application की entry, ठीक है, अच्छा इसके बाद next entry, तो जी, अब next entry, entry होगी आपकी allotment के लिए, अच्छा इसके लिए, allotment के लिए बी दो entry होती है, ठीक है, तो पहले allotment के लिए को due किया जाता है, फिर allotment को receive किया जाता है, ठीक है, ध्यान रखना, सब दो यहिंटी होती है, application के 2 allotment के लिए, first call के 2, second call के लिए, तो application में किया था, पहले receive और फिर transfer लेकिन allotment में क्या होगा allotment में पहले due किया जाएगा और फिर receive अच्छा due करने के entry तो due करने के entry हो जाती है share allotment account debit to share capital account जो हमने पहले due कर दिया कितने रुपे से due होगा तेखो वही तीन रुपे से due होगा कितने share से 10,000 share तो 10,000 share पर ुपे के साफ से due होगा तो 30,000 रुपे । 10,000 रुपे तो 40,000 share तो 40,000 share पर 3,000 रुपे के साफ से due होगा तो और फिर ये एक लाग वीज़ार पे रिसीव होंगे, रिसीव होंगे तो bank account debit to share allotment account, ठीक है, थोड़ा यह ध्यान रखना पड़ेगा, ठीक है, तो जब due करते हैं, तो share allotment debit होता है, और share capital credit, एक चीज़ का ध्यान रखना, share capital, जितनी भी entry करोगे, share capital credit होगा, share capital credit होगा, ठीक जाएगे, बढ़ते जाएगे, तो capital में सा credit होता जाएगा, ठीक है, तो allotment को जब due करेंगे, तो entry करेंगे, share allotment debit to share capital, और जब यह पैसा receive हो जाएगा, तो bank account debit पैसा आ गया, और share allotment credit, अब ऐसी first call के भी entry करेंगे, first call के भी दो entry होगे, और second call के भी दो entry होगे, तो जिए first call के entry करते हैं, अब देखिए first call में क्या होगा, first call में को भी पहले due करेंगे, और फिर first call को receive करेंगे, पहले due करेंगे, फिर receive, second call में भी क्या होगा, second call को पहले due करेंगे, और फिर second call को receive करेंगे, यह पहले due, और फिर उसके बाद receive, बस, जाएगा due receive, due receive, यही इसमें entry होत तो first call को due करने के entry जागी, share first call account debit, ठीक है, to share capital, share capital है में सा credit होगा, अच्छा, कितने रुपैसे due होगा, तो 2 रुपे per share है, और total कितने share से, चालीस रुपैसे दो, तो ये 80,000 पे due होगा है, और फिर ये पैसे receive करना है, तो receive करने के entry, तो bank account debit, bank account debit to share first call account, amount कितना जाएगा, वोई 80,000, ठीक है, अच्छा, ये first call due होगा, अब second call को due करना है, second call कितने रुपैसे, ये second call भी देखो 2 रुपे की है, 40,000, share पर, तो 2 into 40,000, वोई 80,000 रुपे, लेकिन यहाँ पर एक चीज़ का ध्यान रखना, जब हम second call को due करेंगे, तो यहाँ पर entry जब हम लिखेंगे, तो यहाँ पर लिखेंगे, share second and final, जो भी last call होती है, उसके साथ final word लगाना बहुत ज़्यादा जरूरी हो जाता है, share second and final call account debit to share capital account, अगर मालीचे first call आपकी last call होती है, तो first के साथ भी last लगा सकते है, first and final, जो भी last call होती है, उसके final word लगाना compulsory है, अच्छा amount कितना आजाएगा यह, 80,000, यह होगी हमारी due की entry, अब receive करने की entry, तो bank account debit to share second and final call account, और यह 80,000 रुपे में receive हो गए, एक question और कर लेते हैं, फिर उसके बाद इस वीडियो को wind up करेंगे, और इसके बाद यह था हमारा basic, अच्छे से सारे notes कर लीजाएगा, फिर मैं आपको कुछ और अच्छे-च्छे questions कराऊंगा, ताकि यह chapter आपको अच्छे से cover हो जाए, तो चलिए सुरू करते हैं, अगला question, question number 4, अब देखे, question number 4 में कर लिखा, while limited is owed 30,000 seers, 10 is to the public at a premium of 2, अब यहां पर देखे, 2 रपे के premium पेशो किया गए, seers को, 30,000 seers, 10 रपे का 1 है, ठीक है, और payment कर लिखे, payable 4 on application, 5 on allotment, including premium, थोड़ा ध्यान देजेगा, including premium, यानि इस पांच रपे में premium का पैसा जुड़ा हुआ है, तो इसमें क्या होगा, application, allotment, और फिलिखा, balance on first and final, अच्छा, balance on first and final call, तो balance कितना होगा, तो देखे, पहले तो application के 4 रपे, allotment में तेखो, पांच रपे बोले गए है, इसमें इंक्लूडिंग premium भी है, मैं इस पांच रपे में premium का पैसा भी जुड़ा हुआ है, premium कितना रपे गा, दो रपे गा, तो रपे प्रेमिम के भी जुड़ा हुआ है, तो पांच रपे में, अगर दो रपे premium के मिले, तो तीन रपे जो बचे है, वो हमारे capital के मिले होंगे, यानि मैं इसको 3 प्लस 2 ऐसे कह सकता हूँ, capital का मतलब, देखे, सेर्स की जो face value है, वो 10 रपे है, तो में हमें 10 रपे का सेर्स्ता मारे लिए है, दो रपे के premium पैस हुआ, तो capital वाला जो पार्ट होता है, तो capital के लिए जो पार्ट होता है, तो capital के लिए अगर देखे तो 4 रपे और 7 रपे बने अभी तक, तो 4 रपे और 3 रपे, 7 रपे, अब जैसे में लिए का balance on first and final call, जो balance पैसा होगा, वो first call में मिल जाएगा, तो balance कितना होगा, तो balance कितना होगा, 10 रपे चार रपे applies का 3 रपे पैसा पैसा कितना हो गा, तो आपको 10 रपे कर साफ साफा देखना है तो 3 रपे मारन about that, बाकी के ल olhar के 2 रपे, १ सबसे कितना होगा Goldman, और यह आगे वड़ते ता allowed al counter balance, तो इसमें देखो कितनी एंट्री होंगी, जैसे इससे पहले हमने देखा था, भई application की दो एंट्री होई थी, अना, allotment की भी दो एंट्री हां, और यहां पर first call की भी दो एंट्री हां, तो इसमें कुल मिला के 6 एंट्री होगी, चली करते फटा-फटी 6 एंट्री हां, तो दे हैं, तो जहां पर मैं क्या करता हूँ, मैं इस डेटा को थोड़ा यहां लिख लेता हूँ, application में 4 रुपे, अच्छा, allotment में 5 रुपे, including premium जाने की 3 प्लस 2, और first call में balance था जाने की 3 रुपे, ठीक है, और total number of sales के इतने थे यह, 30,000 sales थे, ठीक है, तो 30,000 sales के लिए हमारा यह questions किया जा रहा हूँ, अब करते हैं इसकी general entries, ठीक है, तो पहली entry जाएगी application के लिए, application के मारी two entry होंगी, पहली receive करने वाली bank account debit to share application account, ठीक है, और दूसरी फिर इस पैसे को capital में transfer करने वाली entry, share application account debit to share, capital account, amount कितना आएगा, तो देखे, application के चार रुपे मिल रहे हैं, और कितने shares पर, 30,000 sales पर, तो 4 into 30,000 कितना हो जाएगा, एक लाग 20,000, तो जी, एक लाग 20,000 ही हो गया, अच्छा, अब यह, एक लाग 20,000 ही हो गया, अच्छा, अब यह, एक लाग 20,000 ही हो गया, तो इसमें क्या होता है, पहले हम due करते हैं, और उसके बाद हम पैसा receive करते हैं, तो जब due करेंगे तो entry होगी, share allotment account debit, to share capital account, to security premium account, तो क्योंकि 3 रुपे आपके capital के हैं, और 2 रुपे आपके premium के हैं, तो allotment में पुली मिला की हो गया, 5 रुपे, लेकिन यह तो एक share की बात अब सोचेंगे, तो 30,000 इंटू 5 करोगे तो यह हो जाएगा 1,50,000, 30,000 इंटू 3 करोगे तो यह हो जाएगा 90,000, 30,000 इंटू 2 करोगे तो यह हो जाएगा 60,000, ठीक है, clear है बात, क्योंकि वो एक एक share का 5,3,2 था, 30,000 share से जैसे ही multiply करेंगे तो यह total value हाजाएगी, आपको aggregate म इतना पैसा मिलना है, चलिए होप आपको समझ में हा गया, अब next इसको receive करने के entry करते हैं, अचा, receive करेंगे तो entry होगी bank account debit to share allotment, अब आप यह पर premium debit credit मत कर देना कहीं गलती से वो भी debit credit कर देना, अब आपको तो यह total 1,500,000 पर यह मिलना है ना, तो यह total 1,500,000 मिल जाएगे कि भाई उसमें आपके 90,000 capital के हो गए और 60,000 आपके premium के हो गए, जो आपने due के, due के आपने 1,500,000, तो 1,500,000, अब हमारी last entry first call के, और first call के भी हमारी देखो 2 entry होगी, क्योंकि सब की 2-2 entry होते तो first call के भी हमारी 2 entry होगी, पहले due करना और फिर उसके बाद receive करना, ठीक है, share first and final, जो भी last call होते हैं के साथ final word लिखना बहुत ज़्यादा जरूरी होता है, तो share first and final call account debit to share capital account, amount कितना आएगा, तो 5 रुपे पर share है, 30,000 shares पर, तो ये due amount हो जाएगा, 1,500,000 रुपे, ठीक है, अच्छा, 5 रुपे पर share है, ये तो 3 रुपे पर share है, तो 3 रुपे पर share के साथ से due amount हो जाएगा अमारा 90,000, चलीजी, 90,000, ठीक है, तो ध्यान रखना होगा भी due amount कितना है, मैं गल्ती से 5 रुपे डेख लिया था, अब receive के entry करेंगे, तो receive के entry हो जाएगा bank account debit to share first and final call account, ठीक है, और ये amount हो जाएगा 90,000, ठीक है, अब मेरे ख्याल से है, अब आपको तो काफी कुछ concept clear हो गाई है थोड़े basic सवाल हमने किये अब हम इससे अगले next level के questions करेंगे जिससा आपकी concept और अच्छे बन जाएंगे ठीक है तो मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए टाटा बाए बाए